Hi my lovely viewers, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब? ये है मेरा Jaipur का पार्ट टू व्लॉग जो आप आगे देख सकते हैं।
तो गाइस अभी सुबह हो चुकी है, हम लोग नींद से उठ चुके हैं और मैं और आरव जा रहे हैं अभी ब्रेकफास्ट करने नीचे, और उसके बाद आके हम तैयार हो जाएंगे, उसके बाद ही हम घूमने निकलेंगे।
तो गाइस यहाँ ब्रेकफास्ट लग चुका है। यहाँ पे केले हैं, यहाँ कॉर्नफ्लेक्स और दूध है, और यहाँ नमकीन सिमैया बनी हुई है जिसे हम उपमा भी बोलते हैं साउथ इंडियन लैंग्वेज में। और ये है सूखे आलू की सब्जी विथ धनिया, और ये गरम गरम प्लेन पराठे सिके हुए हैं। और ये है आरव का फेवरेट दलिया, है ना आरव, आपको पसंद है ना ये?
हाँ।
और ये मैंने आरव के लिए ले लिया है मीठा दलिया, वही ब्रेकफास्ट करेगा वो। और यहाँ चाय कॉफ़ी का बंदोबस्त कर रखा है इन्होंने।
तो गाइस आज मेरा Day two है Jaipur ट्रिप का। तो अब मैं आपको अपडेट्स दूंगी मैं कहाँ कहाँ जा रही हूँ, और फिलहाल तो मैं Bapu bazar के लिए निकल रही हूँ। तो गाइस मैंने ऑटो कर लिया है और मैंने टैक्सी नहीं किया, बिल्कुल सुबह के टाइम में बिल्कुल ठंड नहीं है इसीलिए। और अभी मैं महारानी मार्केट जा रही हूँ और उसके बाद जाऊँगी बापू मार्केट।
तो गाइस ये हम महारानी मार्केट पहुंच चुके हैं। इसे राजस्थानी नेशनल एम्पोरियम भी कहा जाता है, और कहा जाता है ये जो करंट महारानी है उन्हीं का मार्केट है ये। और ये देखिए यहाँ पे काफ़ी सारे क्विल्ट वगैरह और बेडशीट वगैरह यहाँ पे है, और यहाँ पे काफ़ी अच्छे और हाई क्वालिटी का सामान मिलता है, और थोड़ा सा एक्सपेंसिव है ये बापू मार्केट से, बट यहाँ की चीज़ों की क्वालिटी बहुत ही ज़्यादा अच्छी है। ये देखिए तरह तरह की बेडशीट्स और क्विल्ट्स के कपड़े रखे हुए हैं, और यहाँ दुपट्टे वगैरह, bandhni और लहरिया और गोटेदार बहुत सारे चुन्नियाँ, दुपट्टे, और यहाँ पे जैकेट्स वगैरह भी है जो जिसमें एम्ब्रॉयडरी वगैरह कर की हुई होती है। तो ये देखिए मैं यहाँ पे जैकेट देखने लगी थी, बट मेरे को थोड़ा महंगा लगा।
तो ये देखिए यहाँ साड़ियाँ वगैरह भी मिल रही है जो आप न्यूली वेड औरतें पहन सकती हैं।
तो गाइस, यहाँ पे जो कारीगर होते हैं वो Rajasthan की ही गांव की औरतें होती हैं जो अपने मेहनत और लगन और बिल्कुल एक्यूरेसी से ये काम करती है। महारानी ने इनको काम दे रखा है और इन्हीं से इनका घर चलता है। तो यहाँ पे आपको चीज़ें ऐसी मिलेंगी जो आपको Bapu bazar में भी नहीं मिलेंगी, क्योंकि उसकी क्वालिटी काफ़ी अच्छी है, काफ़ी मेहनत से बनाया जाता है यहाँ पे और कोई मशीन से कुछ नहीं होता। ये एकदम राजस्थानी कला औरतें ही करती हैं।
तो यहाँ पे आपको दिख जाएंगी कि मैं ये जैकेट्स देख रही थी, बट ये मेरे को फिट नहीं आई। ये थोड़ा कंधे के पास से थोड़ा ढीला था और निकला हुआ था बाहर को, तो पसंद नहीं आया मेरे को ये। और ये हंसों के जोड़े यहाँ पे बहुत मशहूर है। और ये राजस्थानी शर्ट्स हैं डिफरेंट प्रिंट्स के जो जेंट्स लोग पहन सकते हैं। और यहाँ मिल जाएंगी आपको अष्ट धातु की मूर्तियाँ। और थोड़े आगे गई तो मैं मुझे नेकलेसेस और bangles मिली, तो मेरे को तो बहुत ही मज़ा आ गया चूड़ियाँ देखकर, इतनी सारी वैरायटी की चूड़ियाँ। तो मैं यहाँ पे ट्राई करने लग गई चूड़ियाँ। और ये देखिए मुझे कुछ चूड़ियाँ पसंद आई हैं जो मैं आपको हॉल में बताऊंगी कि मैंने Rajasthan से या Jaipur से क्या-क्या Shopping की है, तो वो आप उसमें देखना। और यहाँ पे देखिए earings देखिए कितनी खूबसूरत और यूनिक किस्म की earings हैं जो हमें दूसरी जगह पे, इंडिया की दूसरी जगह पे नहीं मिलेंगी। ये देखिए। और ये रंग बिरंगी कुछ चूड़ियाँ और कड़े जो मैं ट्राई कर रही थी वही है। और फिर मुझे मिले नेकलेसेस और ये और भी सारी वैरायटी की चूड़ियाँ हैं। तो Rajasthan में आपको चूड़ियाँ बहुत ही किस्म की मिलेंगी। और यहाँ पे पेटीएम की सुविधा भी है जिससे आप पेमेंट करने में आपको प्रॉब्लम नहीं आएगी। और ये देखिए ये बहुत ही एक्यूरेसी से बनी हुई स्टोन्स और अलग-अलग चीज़ों की चूड़ियाँ हैं जो इन्होंने डब्बों में स्टोर करके रखे हैं ताकि ये ख़राब ना हो जाए, क्योंकि ये बहुत ही बारीकी से बनाई हुई है।
आपको बता रहा हूँ, आप देख लीजिए।
ये सारी चीज़ें क्या है?
ये हर्बल प्रोडक्ट है,
मतलब खाने का है, लगाने का है?
ये लगाने का है दीदी।
गाइस यहाँ पे काफ़ी हर्बल प्रोडक्ट्स भी मिल रहे हैं, जैसे तुलसी का अरक हो गया, गुलाब जल हो गया, डिफरेंट किस्म के हीनाज हो गए सिर पे लगाने के लिए, और अलग अलग किस्म के artifacts हैं। तो मैंने थोड़ा और इन्फॉर्मेशन लिया artifacts के बारे में।
इसको क्या बोलते हैं, महारानी मार्केट?
हाँ ये देखो दीदी, इसके लिए बता रहा था मैं आपको, ये क्या है यहाँ का राजहंस, ये पंच धातु का होता है, घर में रखा हुआ भी शुभ होता है। इसका कोज होता है कि ये हस्बैंड वाइफ के गुड रिलेशन के लिए भी अच्छा होता है, घर की नेगेटिविटी एनर्जी को दूर भगाता है, पॉजिटिव एनर्जी लेके आता है। और ये माँ सरस्वती का वाहन है, एजुकेशन में भी डेवलपमेंट करता है। पानी में जो स्वान होता है वो इस तरह से चलता है, बैठने का कंडीशन नहीं होता है। अगर एक मर जाता है तो उसके वियोग में दूसरा भी दम तोड़ देता है, तो दूसरा जोड़ा नहीं बनाता। अनब्रेकेबल है, टूटने फूटने का डर नहीं है। इसमें तो बड़े बड़े सेट बनते हैं इस तरह के, देखो आप।
तो गाइस जैसे कि दे, आपने देखा ही है कि अलग अलग स्टोन्स मिल रहे थे एस्ट्रोलॉजी के लिए भी, तो उन स्टोन्स की मदद से काफ़ी नेकलेसेस, earings वगैरह भी बने हुए हैं यहाँ पे, जो बहुत ही ज़्यादा कीमती स्टोन्स हैं। तो वो भी मैंने यहाँ पे डिस्कवर किया और काफ़ी खूबसूरत और यूनिक डिज़ाइंस है। तो यह ये सारे जेम स्टोन्स के हैं और ये काफ़ी आपको महंगे मिलेंगे। यहाँ पे बिल्कुल बार्गेनिंग नहीं होती है, सौ पचास रुपये कम कर देंगे ये लोग, उससे ज़्यादा ये कोई कम नहीं करते हैं, क्योंकि बहुत ही ज़्यादा कॉस्टली जेम्स लगे हुए हैं इनमें और मीनाकारी वगैरह, स्टोन्स वगैरह लगी हुई है। तो यहाँ पे आपको प्राइस थोड़ा हाई मिलेगा, बट क्वालिटी बहुत ही अच्छी है।
तो गाइस अब मैं निकल पड़ी हूँ Bapu bazar की ओर और आ, मैं आपको जम के Shopping कराने वाली हूँ, क्योंकि मैं मैक्सिमम चीज़ें आपको कवर करके दिखाऊंगी। और ये देखिए हमारा पिंक सिटी, बिल्कुल पिंक कलर की बिल्डिंग्स हैं यहाँ पे। और ये हम पहुँच गए हैं Bapu bazar और पहुँचते ही मेरे को दिख गया ये जूतों का, bandhni जूतों का स्टॉल, जो जूतियाँ होती है। तो ये इनका प्राइस जो है इन्होंने बताया है कि दो सौ रुपये के से स्टार्ट होती है ये। और आ, मैं ये सब नहीं पहनती क्योंकि ना मेरे पैरों में ये काटती है, इसलिए।
तो ये चाट भंडार दिख गया हमको, तो हम बनाने लग गए सेव पूरी। और क्योंकि ये बॉम्बे भेलपूरी का पापड़ी चाट का स्टॉल है जो Bapu bazar के एंट्री में ही आपको मिल जाएगा। तो ये भैया बहुत टेस्टी बनाते हैं सेव पूरी, इनका हाथ काफ़ी फास्ट फास्ट चलता है हर काम में। और ये देखिए हमारी सेव पूरी बन के रेडी है और ये काफ़ी औसम था खाने में। और ये है पिंक वाले, अंदर से पिंक वाले अमरूद जो Rajasthan की स्पेशलिटी है। और ये छोटी छोटी कठपुतलियाँ मिल रही है, बड़े साइज़ की भी कठपुतलियाँ मिलती हैं यहाँ पे, छोटी साइज़ की भी। और अलग अलग कीरिंग्स का स्टॉल है ये। और ये देखिए ये artifact हुक्के रखे हुए हैं, तोपें रखी हुई हैं, बाइक्स रखे हुए हैं और जो आप मुंह से निकालो वही चीज़ इन्होंने इतनी डेकोरेटिव तरीके से बना के रखी हुई है। और ये सारी चीज़ें आपके ड्राइंग रूम की शान बढ़ा देगी। और यहाँ पे ये लटकने भी हैं काफ़ी सारी और ये आपके ड्राइंग रूम में बहुत ही औसम लगेंगी। ये जो पीसेस हैं, ये जो show pieces है काफ़ी सुंदर हैं। तो ये देखिए आप थोड़े बहुत शो, शो पीसों का जायज़ा ले सकते हैं। और ये हंसों का जोड़ा तो हर जगह फेमस है Jaipur में।
थोड़े आगे चलने पे मेरे को मिल गई ये earings का स्टॉल। फिर मेरे को ये जूतियाँ की दुकान दिख गई, इतनी खूबसूरत जूतियाँ थी। ये आप ट्रेडिशनल आउटफिट के साथ, ethnic आउटफिट्स के साथ पहन सकती हैं। ये चप्पलें देखिए, ये जीन्स के साथ और ट्रेडिशनल ethnic आउटफिट्स के साथ काफ़ी खूबसूरत लगने वाली है। तो जब भी आप Jaipur जाइएगा तो ये ज़रा ज़रूर चेकआउट कीजिएगा। और ये देखिए अब मैं पहुंची हूँ एक बड़े से चूड़ी की दुकान में, जहां चूड़ियों की भरमार लगी है। सारी डिज़ाइंस यूनिक है अपने आप में और कोई सा भी ऐसा डिज़ाइन नहीं जो आपको पसंद नहीं आएगा। मेरा दिल कर रहा था कि मैं ये सारी चूड़ियाँ अपने घर उठा के ले जाऊं, बट लगेज और इनका जो प्राइस है वो मुझको अलाउ नहीं कर रहा था। ऑल्दो ये सारी चूड़ियाँ महारानी मार्केट से थोड़े प्राइस में कम थी, बट इनकी जो खूबसूरती है किसी भी तरीके से कम नहीं थी। सारी की सारी इतनी खूबसूरत थी। तो इनमें से मैंने चार पांच जोड़े चूड़ियाँ ली कुछ तो मेरी मम्मी ने भी ली है चूड़ियाँ, तो वो तो मैं आपको दिखा नहीं सकती, बट मैं अपनी वाली चूड़ी आपको ज़रूर दिखाऊंगी। ये देखिए कड़े, ये कड़ों को मैंने कैप्चर किया है आपके लिए। और ये आ गए हम बेडशीट्स की दुकान में। यहाँ बेडशीट्स और क्विल्ट्स मिलती है और ये अलग अलग डिज़ाइन और कलर्स और पैटर्न्स के क्विल्ट्स और बेडशीट्स मिलती है। ये देखिए different colours, different designs, different prints के बेडशीट्स और क्विल्ट्स रखी हुई हैं यहाँ पे, और ऊपर लटका भी रखी है। ये देखिए पैच वर्क में है, प्रिंट वर्क में है, bandhni में है और फ्लोरल प्रिंट में है, राजस्थानी प्रिंट में है। और ये देखिए लाइन से इन्होंने सजा के रखा है, तो मैंने सोचा ये सारा आपके लिए कैप्चर कर लूँ। और ये देखिए एक एक करके ये लोग डालते जा रहे हैं, एक के बाद एक बेडशीट, क्योंकि मैं यहाँ पे बेडशीट लेने गई थी। मैं जब भी Rajasthan जाती हूँ तो बेडशीट ज़रूर लेकर आती हूँ, क्योंकि यहाँ के जो बेडशीट्स होती है वो प्योर कॉटन की होती है और बहुत ही औसम होती है। डिज़ाइंस इनके बहुत ही औसम होते हैं। तो ये देखिए ये क्विल्ट्स रखी हुई है, इनमें से एक क्विल्ट मैंने भी लिया था, वो मैं आपको दिखाऊंगी। और ये देखिए मैं फिर जैकेट लेने पहुंच गई, बट मेरा वेट थोड़ा सा ज़्यादा बढ़ गया है, तो मेरे को कोई भी जैकेट आ नहीं रही थी, सच बताऊं आपको। बट ये देखिए ये टू साइडेड जैकेट्स है, ये मैंने आरएफ के लिए ले लिया है एक, तो वो मैं आपको ज़रूर दिखाऊंगी। और ये देखिए कितने सारे डिज़ाइंस हैं जैकेट्स के भी, तो काफ़ी खूबसूरत, इनको कोटी बोलते हैं। और प्रिंट्स देखिए इनके डबल साइडेड है। और ये छोटे बच्चों के लिए चनिया चोली है, ये पगड़ियाँ रखी है। और ये सूट के कपड़े देखिए, bandhni वाले सूट के कपड़े न्यूली मैरिड गर्ल्स के लिए काफ़ी अच्छा लगता है। और ये देखिए सारे सूट के कपड़े हैं, तो जो भी न्यूली मैरिड हो वो Jaipur आके ज़रूर Shopping कीजिए। Not only bandhani but general जो शादी के कपड़े हैं वो यहाँ पे काफ़ी खूबसूरत मिलते हैं, जो मैंने दिल्ली में भी इतना नहीं देखा जितना Jaipur में देखा है मैंने। तो ये देखिए, और ये मैनिक्विन्स ने कुछ डाल रखी है।
तो गाइस मैं लंच करके आके सो गई थी और मैंने रेस्ट किया, और अब रात के बज रहे हैं आठ और मैं जा रही हूँ एक रूफटॉप कैफे पे, बिल्कुल ऑपोजिट टू hawa Mahal. वहाँ पे कुछ पिक्चर्स खींचूंगी, कुछ वीडियोस बनाऊंगी, तो देती हूँ मैं आपको अपडेट्स।
तो गाइस ये मैं hawa Mahal आ चुकी हूँ। यहाँ पे आप लाइटिंग देखिए, काफ़ी खूबसूरत रंग बिरंगी लाइटिंग्स हैं। ये बिल्डिंग अपने आप में इतनी खूबसूरत है कि सब लोग यहाँ पे फोटोग्राफी कर रहे हैं। और मैं दिन के टाइम में यहाँ पे नहीं आ पाई क्योंकि मुझे टाइम नहीं मिला। मैं लंच करके सीधा सो गई थी, मैं बहुत थक गई थी। और ये देखिए यहाँ रोड है चलती फिरती, और उसके ऑपोजिट साइड में एक और मार्केट है, बिल्कुल ही बापू मार्केट जैसा।
तो गाइस ये मैं हूँ और ये मेरे ऊपर है hawa Mahal. मैं अच्छे से कैप्चर नहीं कर पा रही, उस तरफ से आपको कैप्चर करके दिखाती हूँ। ये आरव की भाग दौड़ी स्टार्ट हो गई।
तो ये रोड के ऑपोजिट साइड से हम hawa Mahal का पिक्चर कैप्चर किया है। और मैं अपने होटल के रेस्टोरेंट में चली गई, रूफटॉप कैफ़े नहीं गई क्योंकि सीधा मैं डिनर करने बैठ गई, क्योंकि लंच मैंने बहुत ही ज़्यादा हैवी किया था, तो इसलिए रूफटॉप कैफ़े कैंसिल कर दिया।
तो गाइस मैं डिनर करने आ चुकी हूँ, hawa Mahal से वापस आ गई हूँ।
तो गाइस ये हमारा डिनर आ गया है। हमने दिन में बहुत हैवी खा लिया था, इसलिए अब रात को मैं थोड़ा दाल रोटी खा रही हूँ बस। और आरव भी खा रहा है वहाँ पे बैठे बैठे। और अब डिनर करने के बाद मैं जाके सो जाऊंगी और मैं अपना व्लॉग यहीं एंड करती हूँ। तब तक के लिए bye bye, stay safe, stay glamorous.